नमस्ते बच्चों, ये वीडियो में हम देखेंगे कि जो अड्मिट कार्ड निकला है भारत सरकार के सैनिक परीक्षा का, जो कि आपकी 8 जनवरी को है, वो आ, आपको उस हॉल टिकट के एडमिट या एडमिट कार्ड जिसे कहते हैं उसके संबंध में क्या करना है। तो सबसे पहला तो बच्चों, हमारे आप सभी का केंद्र जो है, जो हमारे कोचिंग में है, सबका केंद्र लखनऊ है। और जो जगह है जहाँ पर टेस्ट होगा वो यहाँ वेन्यू ऑफ टेस्ट मैं यहाँ पे गोल किया हूँ। ये ये जो आपको दिख रहा है S D S N public school, Chhota Bharwara, Gomti Nagar, near Sahara hospital. कुछ बच्चों का आया है S D S N college, तो वो भी उधर ही है, बस बाजू स्कूल है और बाजू में कॉलेज है। ये आप किसी को भी गोमती नगर में सहारा हॉस्पिटल पूछेंगे, वहाँ पर जाना है और फिर उसके पास में ही ये S D S N public school है। तो सबसे पहले तो बच्चों आप लोग ये आ, सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है, इस पेज पर जो भी लिखा गया है, जैसे आपका नाम है, आपके पिता का नाम है, आ, आपका लिंग है, मेल या फीमेल, आपकी जन्म तिथि है, आपको आपकी कोई कैटेगरी है, O B C, S C, S T, वो देखना है, आ, आपकी सिग्नेचर जो है वो देख लीजिए, आपकी फ़ोटो देख लीजिए, सब चेक कीजिए कि सही है कि नहीं। हाँ, अप्लाइड आपने कौन सी क्लास, क्लास छः, हिंदी है कि इंग्लिश है, तारीख परीक्षा की, कब आना है। बच्चों, सभी बच्चों को बारह बज के दस मिनट पर पहुंचना है वहाँ पर। और ये डेढ़ बजे के बाद में जो भी पहुंचेगा वहाँ पे, डेढ़ बजे के बाद ध्यान रखें उन्हें एंट्री नहीं मिलेगी। कक्षा छः के बच्चों के लिए परीक्षा का समय है दो बजे से साढ़े चार बजे। अब तो ये पहले, सबसे पहले तो आप ये देख लेना आ, कि ये सब डिटेल सही भरी है, दिख रही है कि नहीं। अगर कुछ भी इसमें बदलना है तो कृपया करके आ, मुझे तत्काल मैसेज करें। आ, दूसरी बात ये कि आ, इसके नीचे फिर आप लोग जाएंगे, हाँ नीचे आप लोग जाएंगे इसमें, तो ये बच्चों ये वाला जो पूरा भाग है, ये यहाँ, ये जो मैं अभी बता रहा हूँ, यहाँ से लेके ये ये वाला पूरा, ठीक है, ये जो पूरा मैंने एक अभी बॉक्स बना रहा हूँ, इसमें आपको कुछ भी छूना वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है, इसमें कुछ भी नहीं छूना है, कुछ भी टिक वगैरह कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इसको ऐसे के ऐसे ही छोड़ दीजिए। अब आते हैं और नीचे, तो बच्चों आप लोगों को यहाँ पर नीचे जो कैंडिडेट्स फ़ोटो दिया गया है, यहाँ पर आपको एक फ़ोटो चिपकानी है, ठीक है, आपकी, और ये वही फ़ोटो होनी है बच्चों, ये वही फ़ोटो होनी है जो यहाँ ऊपर है, यानी कि ये फ़ोटो जो यहाँ पर है ऊपर, ये वाली यही होगी, ठीक है। तो आपके, आपने ही मुझे ये फ़ोटो भेजी थी, आ, तो इसका ही यही फ़ोटो आपको इधर वापस चिपकानी है एक, और आ, अगर आपने, आपके पास प्रिंट में नहीं है फ़ोटो या आपने ऐसे ही फ़ोन से लेकर भेजी थी तो जल्द ही जाके उसकी आसपास की दुकान से फ़ोटो निकलवाइए और यहाँ पर लगाइएगा। फिर यहाँ पर क्या भरना है बच्चों, candidates left hand thumb impression, ये जहाँ मैं अंडरलाइन अभी कर रहा हूँ, यानी आपके बाएं हाथ का अंगूठा जो है उसका आपको, जैसे मैंने आपसे मांगा भी था फ़ोन पर, तो वो यहाँ पर आपको उसका निशान डालना है, ठीक है। और बच्चों आखिर में यहाँ पे अभिभावक की सिग्नेचर, पेरेंट सिग्नेचर यानी गार्डियन की सिग्नेचर आएगी, जो भी होगी वो यहाँ पर आएगी, ठीक है। और इसके बच्चों नीचे जो दिया गया है कैंडिडेट सिग्नेचर, ये बच्चों आपको अभी नहीं भरना है, ये आपको जब आप एग्ज़ाम परीक्षा केंद्र में जाएंगे वहाँ पर ही भरना है ये कैंडिडेट सिग्नेचर जो सबसे नीचे में है, ठीक है। ये वाला अभी नहीं भरना है कैंडिडेट सिग्नेचर। तो ये हो गया बच्चों। इसके अलावा इसमें बच्चों ये सात पेज का कागज़ है। इसमें पहला पेज आप लोग सब, सबसे पहला पेज जो है, पेज वन जो है सबसे पहला पेज, उसका आप लीजिएगा कलर प्रिंट, ठीक है। इसका पेज वन का आप ज़रूर से कलर प्रिंट लीजिए क्योंकि आपकी फ़ोटो भी है इसमें, तो इसका आप कलर प्रिंट ले लीजिए। बाकी ये तीस, दूसरा, दूसरा, तीसरा और चौथा पेज जो है उस प्रिंट लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ज़रूरत नहीं है उसकी प्रिंट लेने की, ये इंग्लिश में लिखा गया है, आप ले सकते हैं। फिर इसके बाद में पेज नंबर पाँच, छः और सात, इन तीन का आप प्रिंट आउट ले लीजिएगा ब्लैक एंड वाइट में, कलर प्रिंट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ आप लोगों के लिए निर्देश है, अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश है। ये आप लोग ज़रूर से एक बार पढ़ लीजिएगा जो भी ये तीन पेज में लिखा है। हाँ, और एक ज़रूर एक निर्देश मैं ज़रूर बताऊंगा बच्चों, जो इन्होंने कहा है वो ये है कि आप लोगों को एक मूल और वैध आईडी प्रूफ लेकर आना ही है परीक्षा केंद्र में, जो कि पैन कार्ड हो सकता है, स्कूल की आईडी कार्ड हो सकती है फ़ोटो के साथ, पासपोर्ट हो सकता है, आपका आधार कार्ड फ़ोटो के साथ, ई आधार या राशन कार्ड या आधार नामांकन नंबर फ़ोटो के साथ, कोई भी हो सकता है बच्चों, जो आप ये दिखा सकते हैं। अगर जैसे मानो आपके आधार पे फ़ोटो अगर पुरानी पड़ी हुई है, ठीक है, अगर आपके आधार में फ़ोटो पुरानी पड़ी हुई है तो यहाँ पे इन्होंने जैसे बताया आधार नामांकन नंबर फ़ोटो के साथ भी चल जाएगा। तो अगर आपके आधार में पुरानी फ़ोटो है, एकदम बचपन वाली फ़ोटो, तो आप तत्काल कल ही अपने आसपास के जो भी जन सेवा केंद्र है उधर जाइए और फ़ोटो, अपनी नई फ़ोटो के मतलब अब अपडेट करने के लिए आधार, वहाँ पर आप एक रिक्वेस्ट डालिए, एक दरख्वास्त डालिए। और जो नया वो एक रिसीट निकलेगा, रसीद निकलेगा कि आपने नई फ़ोटो के साथ में वो जो किया है वो आप ज़रूर लेके जाना, ठीक है। तो ये सभी बच्चे कर सकते हैं जिनका आधार पुराना है, आधार मतलब वो जो फ़ोटो है वो पुरानी है, वो ये कर लेवे। अगर आपके पास आधार पुराना फ़ोटो वाला है पर आपके पास स्कूल के द्वारा दिया गया कोई भी प्रमाण पत्र है वो भी चल जाएगा। स्कूल का प्रमाण पत्र जिसमें आपकी फ़ोटो होनी चाहिए बच्चों, महत्वपूर्ण ये है कि फ़ोटो होनी चाहिए, ठीक है। और राशन कार्ड भी आप ज़रूर लेके चले जाइएगा। राशन कार्ड में इन्होंने ऐसा नहीं कहा है कि फ़ोटो होना ही चाहिए, तो आ, राशन कार्ड में अगर आपका नाम है लिखा हुआ तो मेरे हिसाब से वो भी चल जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे फ़ोटो लिखा नहीं है, तो आप वो भी लेके चले जाइए। पर सबसे सेफ़ काम ये होगा अगर आप अपने आधार पर अपनी जो जिसे अभी दिख रहे हैं आप, अगर वैसी फ़ोटो नहीं है तो उसे अपडेट कल ही करवा दीजिए और उसकी रसीद लेके चले जाइए जिस पे आपकी नई फ़ोटो भी होगी, ठीक है। तो ये है बच्चों, तो आप पहले पेज का, ये सबसे पहले पेज का कलर प्रिंट ले लीजिए और बाकी चौ पाँचवें, छठे और सातवें पेज का आप ले सकते हैं ये ब्लैक एंड वाइट प्रिंट, ठीक है। वापस से बता रहा हूँ आप लोग को तीन चीज़ें भरनी है। एक है कैंडिडेट फ़ोटो आपको यहाँ पे चिपकानी है, यहाँ पे, फिर यहाँ पे अंगूठा डालना है और यहाँ पर, यहाँ पर जो है अभिभावक आपके गार्जियन की के हस्ताक्षर आएंगे, ठीक है। नीचे ध्यान से बच्चों, नीचे आपका जो सिग्नेचर है, कैंडिडेट सिग्नेचर जो दिखा गया है वो आपको नहीं भरना है, ये वाला भाग नहीं भरना है अभी, ये आपको जब परीक्षा केंद्र में जाएंगे तब ही भरना है, ठीक है बच्चों। कोई भी और अगर आपके दिमाग में कोई भी और डाउट आए या कुछ हो तो मुझे ज़रूर से आप बता सकते हैं। और हाँ, ये वाला पार्ट जो ये बड़ा सा मैंने यहाँ पे एक बनाया है बॉक्स, इसमें भी आपको कुछ भी टिक नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। चलिए, ऑल the best बच्चों, और कुछ भी हो तो मुझे ज़रूर से आप बताइएगा। धन्यवाद।